Welcome to new nursery. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं thai black jamun का जो मदर प्लांट है उसके बारे में डिटेल में जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो दोस्तों, जो पौधा आपको दिखाया जा रहा है इसका उम्र बहुत ज़्यादा है, इसका उम्र है तकरीबन सात से आठ साल और ये thai black jamun का मदर प्लांट है। और इसमें आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा मात्रा में फ्रूट प्रोडक्शन इसमें आया हुआ है। तो दोस्तों, फ्रूट अभी पूरा मैच्योर हुआ है ये तो हम नहीं बोल सकते, लेकिन काफ़ी हद तक मैच्योर हो सकता है, हो गया है। अगर आप इसको टेस्ट करोगे तो पूरा मीठा नहीं लगेगा, थोड़ा कम मीठा लगेगा। अभी आप पंद्रह बीस दिन और इसको टाइम दोगे तब ये प्रॉपर तरीके की जो मिठास होती है इसके अंदर वो आपको उसका टेस्ट मिलेगा। आप देख सकते हैं दोस्तों, प्रोडक्शन के मामले में थाई ब्लैक जाम बहुत ही अच्छा वैरायटी है। और बहुत लोग फ़ोन करते हैं, वो ये सवाल करते हैं कि भैया दो वैरायटी है जामुन के अंदर, बेसिकली थाई वाइट जामुन है और दूसरा है thai black jamun. तो वो लोग ये कंफ्यूज रहते हैं कि ये दोनों वैरायटी के अंदर कौन सा वैरायटी बेस्ट होगा। तो दोनों के अंदर डिफरेंस ये है कि थाई वाइट जामुन पहले साल में ही फ्रूट प्रोडक्शन देने में सक्षम है, लेकिन thai black jamun के अंदर ये दिक्कत है कि इसको फ्रूटिंग आने में लगभग तीन साल का टाइम लगता है, मतलब तीन साल इसको टाइम देना पड़ेगा, उसके बाद जगह फ्रूट प्रोडक्शन देगा। लेकिन वाइट जामुन पहले साल में ही दे रहा है। लेकिन दिक्कत ये है वाइट जामुन के अंदर कि वो आ, black Jamun से, black Jamun बहुत पुराना वैरायटी है, सदियों पुराना वैरायटी है और आज भी black Jamun लोगों की दिलों पे राज करता है। तो जब हमने ये एक्सपेरिमेंट किया, हमने एक लोगों को दो सेम खिलाया, वाइट जामुन भी खिलाया, black Jamun भी खिलाया, तो आप यकीन नहीं करोगे 90% से ज़्यादा लोगों ने हमसे एक फीडबैक दिया कि उनके लिए thai black jamun जो है वो परफेक्ट वैरायटी साबित हुआ है। तो इससे पता चलता है कि thai black jamun पहले जितना डिमांड उसका था आज भी वो उतना ही ज़्यादा डिमांडेबल है, क्योंकि इसका टेस्ट जो है बेसिकली बहुत अच्छा लगता है, लोग पसंद करते हैं इसको, और इसका जो कलरफुल फ्रूट है वो भी लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद है। फिलहाल तो ये सीजनल वैरायटी है, अभी इसका कोई बारहमासी वैरायटी लॉन्च ही नहीं हुआ। तो अगर आपको कोई बोले कि मेरे पास बारहमासी है तो आप उसको यकीन मत करना, क्योंकि इसका एक ही वैरायटी है, वो सीज़न में एक ही बार देता है, साल में एक ही बार देता है, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल इसका हार्वेस्टिंग शुरू हो जाएगा पंद्रह बीस दिन बाद, और इसका मार्केट में जो भाव रहता है लगभग सौ रुपये डेढ़ सौ रुपये पर केजी के हिसाब से ये आसानी से सेल हो जाता है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये कितना ज़्यादा प्रॉफिटेबल वैरायटी में शुमार है। अगर आप इसका प्लांटेशन करते हो और तीन साल वेट करते हो, तीन साल एफर्ट मारते हो, तीन साल टाइम देते हो इसको, तो मैं आपको गारंटी से ये बात बोल सकता हूँ कि आने वाले तीन साल के बाद आप पर एकड़ ज़मीन से मिनिमम छः से सात लाख रुपए आग बंद करके कमा सकते हो, अगर हमारा दिया गया गाइडलाइन आप सही तरीके से मेंटेन और फॉलो करते हो। और इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हो कि ये जो पेड़ है हमारा, इसमें किस मात्रा का फ्रूटिंग आया हुआ है। इसमें छोटा बड़ा हर साइज़ का फ्रूटिंग अवेलेबल है और इसमें आप देखिए गुच्छे में फ्रूटिंग आया हुआ है। एक गुच्छे में बिल्कुल मैच्योर फ्रूट, उसके बिसाइड में जो ग्रीन कलर का है वो अनमेच्योर है, उसको मैच्योर होने में अभी भी एक हफ्ते से दस दिन का टाइम लगेगा। ठीक है दोस्तों, तो बेशक इस वैरायटी जिसका नाम है thai black jamun, इसका फार्मिंग बहुत ही प्रॉफिटेबल फार्मिंग में से एक है और बहुत सारे किसान कर भी रहे हैं आज के टाइम पे और वो काफ़ी अच्छा पैसा कमा रहे हैं। तो इसका प्लांट अगर आपको चाहिए तो आप हमसे कांटेक्ट ज़रूर कीजिएगा। आई होप वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल और नॉलेजेबल रही होगी। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं दूसरी वीडियो के साथ।